हाई गाइस वेलकम तो आल मोबल सेलिशन माइनिम दिल्शाद उसें दोस्तों आप देख रहेगे आइफोन के बारे में बता होगा मैं आइफोन 7 प्लस है और इसके अंदर कैसा बैटरी है इंदर माइनस में जा रहे है मतलब सर्विस में है तो यह रिप्लेस्मेंट में आपक आपको करके मिलेगा और बैटरी भी 100% और एपल करेगा तो इसके अंदर बैटरी हेल्फ में आप जाए तो आपको दिखाएगा 100% ठीक है चलो स्टार्ट करते है दोस्तों आप देखे कि आईपोन 7 प्लस का है जैट ब्लैक इसके अंदरा हाउसिंग रिप्लेस्मेंट करना और बैटरी हेल्फ देखेगा तो 100% नहीं है सर्विस दीका रहा मतला बैटरी भी घराब हो गई है बैटरी देखेगा एपल करके 100% और जिनल रिप्लेस्मेंट करके मिल जाएगा एपल का हर प्रोडेक्ट जो जाएगा छोटे से बड़ा तक हमारे पास सब मिलेगा बॉड आपको कुछ प्रॉबलम नहीं आएगा यह बटरन है और सिम स्लॉट है तो आपको मैं पूरा तरीका इसका बता होगा स्टेप बेस्ट है फर्स्ट आप देखेगा दो स्कुरू आपको सेफ्टी से खोलना रहेगा और इसके इंदर वाटर प्रेजिस्टन सील रहता है तो आपको कैसा खोलना रइगा Kalimler आपके पास अपर आपका तो अब करना रहेगा ज्यादा हीटिंग नहीं करना आपको से अपको खूलना रहेगा साइट के तरब देखेंगा राइट साइट तो स्टीप रहती डिस्प्ले की और ऊपर ठॉप्प के धांच से आपको क्रिप आपको पहला बैटरी का लिकाना है डिस्प्ले का लिकाना है उसके बाद आपका ship का लिकाना है जो calling speaker और camera का connection रहता है इसमें कुछ भी mystic नहीं होना जाई है बैटरी का जो कनेक्टर होता उसको सेफटी से लिकालना रहेगा जित्ती भी स्कुरू रहेगे पहला मदर बोड ओपन करने से पहला बैटरी के जो गम्स रहते ये लिकालना रहेगा बैटरी के नीचे रहते इसको खीच के लिकालना पड़ेगा, यह आपके बस chemical रहेगा, उससे भी आप लिकाल सकते हो, बैटरी आप देखें के पुरी melt हो गई है, टॉप का देखें के तो आपको यह लिकालना रहेगा पूरा screw, यह Motherwood के screw है सब, साइट में आप देखें के तरफ अंटीन है वाइफाई का, सेफटी रखके आपको लिकालना रहेगा, और जितने connector आपके वो पूरा सेफटी से खोलना है, Motherwood आप देखें के दम प्रॉपर लिकाला है, कुछ प्रॉपलम नहीं है, अब डाउन उपर नीचे एगा तो आपको सेफटी से करना है दोनों कैमरे का स्कूरु जोग पर रहता है, और रिमोट करना है और यहांका सेफटी से लिकालना रहेगा, कैमरे के तरफ जैब उपर से लिकालना नीचे से लिकालना नीचे श्टीप खराब लेगी तो camera आपका खराब बजाएगा, पोर्ट्रेट क्यामरा देखे के इद्दम ओर्वर्णल दिया हुआ है जो रहता एपल का लेंज के उपर डिफर्ट में होना चाहिए जो चाल स्टीप है वॉल्यूम बटन और फैबरेशन हो पूरा आपको ट्रेल लिकालना है यह जो श्टील का स्कुरू है यह पूरा आपको लिकालना है यह क्या रहता डिस्प्ले का ना लॉक रहता है जो बेटता है उपर से पूरा लैंच से आपको लिकालना और उपर से वाटर रेजिस्टर आप देखे के जो स्पीगर दिया रहता है नीचे जाली तो गिरिल आपक को खोलना रहेगा आप देखें का पूरा लिकल गया है नीचे का टॉप का इंचार्जिंग का पीन रहता है उसको भी लिख नहरेगा रहता भी नेको ब्राक्ट. यह आप देखेंगे नेटवर्ग दिया हुआ है इसको भी सेफटी से लिकालना रहेगा साइट का सी चॉप बटन इसकुरू में उपन कर लिया कि वीडियो लंबा बनेगा इसके लिए शॉट में बनाया हुआ साइट का तीन स्कुरू रहता है वह आपको सेफटी से खोलना रहेगा आप देखेगा वॉल्लीम बटन फ्लैश लाइट कैमरा वैबरेशन वॉल्लीम अप डाउन रहता है इसके लिए तो पूरा कनेक्शन इसमें से कुछ भी खराब होता तो पूरा रिप्लेस्मेंट करना पड़ता है बॉडी देखेगा पूरा डेंट आ चुका है बॉडी के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्डेंट क्या रहता से चौप बचनगा और वॉल्लीम बटन सेफटी से खोलना रहता आपको इसके अंदर लॉक रहता लॉक का तरीका में आपको बता देता हूँ आपके पर ट्यूजर रहेगा तो इसको उपकर से अपकरने का और खीज के लिकालने का तो लिकल जाएगा प्रिसाइट में आप देखें कि कैमरे के दर स्टी ब्रेती नेटवर्क के लिए दियता एक इसकोरू के उपर हाउसिंग में लगा रहता हूँ बराबर सेफटी से आपको खोलना रहता कि पूरा स्कूरू पूरा सेफटी से आपको याद रहना चाहिए कि सब स्कूरू पूरा डिफरेंट रहता है तो कौन सी जगे पर कौन सा स्कूरू रहता हूँ आपको याद रहना चाहिए यह न्यू हाउसिंग है इसके अंदर अभी पूरा पाट इसके अंदर लगाएग माइक और स्पीगर का जो रहता हो भी जा लिए आपको लगाना जारू भी है जो लिका ला था सेवटी से आप देखे के पूरा चीज एट टो जेट में नीचे का पूरा काम कर चुका हूँ उसके अंदर कुछ ज्यादा डिफिकल्ट नहीं खाली स्कुरू पे आपको ध्यान देखे जैसा साच बना वैसा बिठाना रहेगा पावर बटन का देखे गए फिर से आपको बटन लगा के लॉग बिठाना देला दोनों तरब आपको ऐसे ही करना पावर बटन वॉल्लिम बटन में इंपोर्टन बात क्या रहे थी जो मैं आपको उपर टॉप पे दिखा रहा हूँ बारी कलर के आपको जाली दिखाई दे पावर बटन उसके अंदर ही रहता माइक तो जाली लगाना इस वज़े से रहता जैसा लिकविड ड्यमिज होता है तो पानी आपका नहीं जाएगा सेफ्टी रहेगा तो यह पूरा सेफ्टी से आपको बिठाना रहेगा कट्टू कट अप ! डाउन नयुक्ट चाहिए अप ! डाउन होयगा तो आपका पौर्वडवन बटन क्लिक नहींगा वोल्लिंस बटन भी आपुंधधान नहीं चलेगा तो आपको पुरा सेवटी से बिठाना रेगा दोनों तरफ राइट और लेफ्ट के तरफ और जो स्कुरू रेग आप नॉर्मल लगा के छोड़ सकते हैं बाद में फिटिंग पूरा प्रॉपर कर सकते हैं स्कुरू लगाने के बाद आपको पावर बटन वॉल्लीम बटन दबा के प्रेज करना है फिलिंग और दबाने वाली दम पर्फेक्ट चल रहा क्लिक जैसा हुआ जाना चाहिए मदरबोट आप देखेगे पूरा दम पर्फेक्ट बिताना है अब खुब उसमें कुछ भी गलती नहीं होना चाहिए उपर नीचे तो प्रॉब्लम आईगा जितने स्कुर्वर साइट के मैं सब लगा दिया हूँ नेटवर्क भी बिठा दिया आप देखेगे जो नीचे गा चार्गिन श्टीब जो था वह भी क्लिक कर दिया हूँ कैमरा उपर से आपको टॉप से बिठाना है और दोनों कनेक्टर आपको लगाना है उपर का जो ग्रीप रहता है जो स्टील कवे का सेफटी रखने के लिए जैसा हो क्यूद देता है कि आपका फोन गिरता है तो कैमरे में कुछ डिफेक्ट नहीं है तो भी आपको लगाना रहेगा यह पूरा बेट गया और यह वाइपाई का है यह भी आपको सेफटी से बिठाना रहेगा चारी स्कुरू रहता है कि दो मदर बोट में रहेगा एक बॉड़ी में रहेगा हाउजिन में मदलब नेटवक का जो फेक्ट पेंसी रहता है वह आपको पावरफुल रहेगा तो उसमें मिस्टिक नहीं होना चाहिए ने तो आपको वाइपाई बराबर चलेगा नहीं और यह जो स्टील का अब दे अब यह सब बेट गया बैटरी का जो उपर कर रहे तो लिखाल लेता हूं हाउजिंग में कभी भी आप बिठाते बैटरी तो इसका इदम परफेक्ट इसको साइज रहेना चाहिए बैटरी बेट चुका है डिस्प्ले का जो कनेक्टर होता है वो बराबर बिठाना रहेगा साइट में आप देखेंगे वाटर रेजिस्टन्स जो सील होता है वह भी लगा देना है आपको तो लगाएगा तो उससे पानी नहीं जाएगा थोड़ा सेवटी रहेगा कनेक्टर में पूरा बिठा लिया हो यह श्टील का प्लेट होता है यह भी लगा लिया हो आप देख करोगे तो आप ठैच नहीं चलेगा तो पूरा आपको इसको एर पूरा बराबर फिटिंग देना पड़ेगा फिट होगा और इसका माई नंबर भी मैं चेक कर लेता हो कि कि जो स्लोट रहता है सेम हाउजिंग का ही लगाना पड़ेगा नहीं तो उसमें कुछ प्रॉब्लम हो गया है आप देखेगे आपकी हाउसिंग इद्दम हंडर्ड पसंद जैट ब्लैक आइफोन सेवन प्लस का हो चुका है नीचे दो स्कुरू है वह भी मैं पैक कर लेता हूँ मूबाईल के अंदर कैसा होता छोटे से लेके बड़े थक पाट पूरा बराबर डालना परता कुछ प्रॉबलम नहीं आना चाहिए और पूरा स्कूर बराबर फिटिंग होना चाहिए पहला तो आपका फोन गिरेगा भी तो कुछ प्रॉबलम नहीं आएगा, बैटरी हेल् आप देखेगे तो 100 पसंद ही करा और आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा तो सब्सक्राइब लाइक शेयर करना ना बुलिए